आज हम बनाने वाले हैं एकदम न्यू तरीके से डेजर्ट की रेसिपी। आपने इसे पहले कभी नहीं ट्राई करी होगी और बहुत ही इजी है बनाना इसे और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में भी। चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। ये हमने एक पाव के करीब गाजर ली है। इन गाजरों को मैंने अच्छे से छील लिया है और अच्छे से वॉश कर लिया था। वॉश करने के बाद इसे मैंने पोंछ लिया। अब इसे हम ग्राइंडर से इसे कद्दूकस करेंगे। बड़े साइज़ से नहीं, छोटे वाले साइज़ से इसे कद्दूकस करना। ये देखिए इस तरीके से कद्दूकस कर लिया है मैंने इसे। देखिए बारीक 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 हो गया इसे। बस इसी तरीके से कद्दूकस करना है। और हमने लिया कढ़ाई में घी और घी में हमने ये कुछ किशमिश डाले हैं, इनको फ्राई कर लेंगे हल्का सा। एक मिनट लगेगा इसे फ्राई होने में। साथ ही थोड़े से मैंने बादाम को फ्राई करा है। बादाम को भी तीन से चार मैंने बादाम लिए हैं, इनको भी एक मिनट के लिए सौटे करेंगे। बस हल्का सा कलर चेंज होगा, इसे निकाल लेंगे हम। और जो हमने गाजर को कद्दूकस करके रखा था वो भी इसी में डाल के अब हम फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को रखना है हमें लो। लो फ्लेम पे ही इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे, बट बीच बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे। गैस की फ्लेम को हमें रखना है लो ही। लो फ्लेम पे हम इसे हम चलाते हुए पकाएंगे। अब इसे हम ढक देंगे। ढक के, ढकने के बाद इसे फिर हम एक से डेढ़ मिनट बाद फिर से चेक करेंगे। ये देखिए हमने बादाम को अच्छे से हमने काट लिया है बारीक। देखिए एक मिनट हो चुका है और ये देखिए काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं। इसको हमें मतलब काफ़ी एकदम सॉफ्ट कर लेना है ताकि अच्छे से ये गल सके। एक से दो मिनट में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। ये देखिए सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे हम निकालेंगे प्लेट में, होने देंगे इसे थोड़ा सा ठंडा। ये देखिए ठंडा हो चुका है। अब इसमें हमने जो ड्राई फ्रूट काट के रखे थे वो इसमें मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें मिक्स करेंगे हम चीनी। चीनी चीनी को भी अच्छे से हम डाल के कर लेंगे मिक्स। मीठा अपने अपने टेस्ट के अनुसार रखना है। बस ये देखिए इसे मिक्स कर लिया है इसे। इसमें ठंडा होने के बाद ही मिक्स करें, नहीं तो चीनी गल जाएगी अगर गर्म में मिक्स करेंगे तो। ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें। ये देखिए अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसे आप चाहे हाथ से या चम्मच से किसी से भी मिला सकते हैं। और ये हमने आटा पहले से ही सान के रखा था। जैसे आप पराठों के लिए गूँथते हैं आटा, बस उसी तरीके से गूँथना है। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, इतना ही सॉफ्ट रखना है इसे हमें। हम एक लोई तोड़ लेंगे, इसे हम छोटी-छोटी लोइयाँ काट लेंगे। अब एक लोई को हम इसे इस तरीके से गोल करके छोटी सी कचौड़ी टाइप की बनाएंगे इसमें हम। ये देखिए इतनी छोटी सी हमें बनाने लिए है। अब इसके रखे, इसके अंदर रखेंगे हम स्टफिंग गाजर की।
ये गाजर की न्यू रेसिपी है, ये आपने पहले कभी नहीं सोची होगी इस तरीके से बनाना। इस तरीके से बनाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। आप इसके आगे गाजर का हलवा भी भूल जाएंगे, इतनी टेस्टी बन के ये तैयार होती है। ये देखिए, बस इसी तरीके से हम अब गोल गोल पराठों की तरह बेल लेंगे हल्के हाथों से। ये देखिए, मैंने इसे बेल लिया है। अब इसे हम तवा हमने गर्म करने के लिए रख दिया था, तवा हमारा हल्का गर्म हो चुका था। अब इसे हम पलट लेंगे। अब इसे हम घी से सेकेंगे, घी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और आप चाहे तो इसे रिफाइंड से भी सेक सकते हैं, लेकिन घी अगर बहुत ही अच्छा टेस्ट चाहिए तो इसे घी से ही सेकेंगे, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। बस इसी तरीके से गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। मीडियम फ्लेम पे ही इसे हम पकाएंगे उलटते पलटते हुए। बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हो गया। ये देखिए, ऊपर से कितना क्रिस्पी लग रहा है और अंदर से बहुत ही जूसी टाइप का है ये। बस इसी तरीके से हम इसे उलटते पलटते पका लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से ये परफेक्टली फूल चुकी है। इसी तरीके से हम सभी पराठे बना के रख लेंगे। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में, ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये। मैं इसको आपको काट के भी दिखाती हूँ किस तरीके से अंदर की स्टफिंग लग रही है इसकी। इसी तरीके से हम चाकू की सहायता से मैंने काटा इसे, आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना लाजवाब लग रहा है अंदर से देखने में। ये गाजर का हलवा भी इसके आगे फेल है। मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। Thank you for watching.